जी पोलाश जी हमारे साथ जुड़ गये हैं वेस्ट बेंगॉल से इन्होंने हमें कॉल किया है और इनकी भी एक समस्या है आईए जानते हैं पोलाश जी बताइए क्या परिशानी है आपके साथ चले पोलाश जी से हमारा संपर्ख तूट गया है उनसे बात्चीत हम करने की कोशिश करेंगे और रिक्वेस्ट भी करना चाहेंगे कि एक बार फिर से आप हमें कॉल कर सकते हैं एक और दर्शक है हमारे साथ हलो हलो हां जी कि हम一 डॉक्तर साथ की बात कर सकती है बिल्कुल नमस्कार जी स्वाइफ है वी कारिक्रं बे डॉक्टर साथ के बात कर त्सक्रेंगे हमारे साथ हैliest जी जी आप बात कर रहे हैं बताईए क्या सवाल है आपका जो सब मुझे पैरों में तकलीब है पैरों पे काले काले दब्दे हो गया है आठ दस साल से तकलीब कह रहे हैं तकलीब भी है क्या तकलीब ऐसे तो कुछ नहीं दिखती पर काले काले बहुत ज़्यादा हो गया है देखने हैं बलेक कलर के ही लगते है जुसे ब्लैक हो गिंगे हो तै की दर्द ने हैं ना जातका वाइसा निहने को भी ची पे हो जाएं काली निशान हो जाएं यह वहांसे की निशान हो जाएं वहांसे हैं बनती हो, कब्ज रहता हो, या ऐसे आप जैसे निशान हो जाते हो, तो इनके लिए बहुत अच्छा एक इलाज है, अलसी लीजिए आप 500 ग्राम, 500 ग्राम अलसी, हलका सा भूने, उसका पॉडर बना लें, और नमक जैतून, जैतून का एक नमक आता है, जो देखने में नमक ज सायन भी कहते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में इसे ऐस्टेक जैतून कहते हैं, आप 100 ग्राम लेकर इसमें पाउडर मिलाग लीजे, दोना का पाउडर बनाई है, और आदा आदा चमच, या एक एक चमच, सुबा शाम पानी के साथ लिया करें, आपको फाइदा होना मुम जी नमस्कार जितर, जी अदर नमस्कार, जी मेरे मेरे पच्चित साल एज है, मेरे आरे फेक्टर बड़ा हुआ असर मेरा, जी आजे आरे फेक्टर इतना ज्यादा बड़ा हुआ है, करीब तरे 54-53 पन हो रहा है, और मेरे बुतनों में पानी भाग जाता है, जी लखिया भ मुझे देखिए एक बहुत गौर से सुनिये, बहुत गौर से सुनिये आप ये निस्कार और पता नहीं आपके साथ क्या हो रहा है, डॉक्टर क्या ट्रीट कर रहे हैं, ऐसे बार बार तो पानी नहीं आता है, पानी आने का तो रास्ता होता है, घुटने में पानी आने का क कैसे पानी आता है बरहल आप जो भी करना चाहें इलाज करते रहें लेकिन एक इलाज मैं आपको बताता हूँ देखिए पांच सो ग्राम अलसी हलका सा भून कर पौडर बना लें ठीक है और एक चम्मच यानि तीन चार ग्राम छोटा चाय का चम्मच सुबा और शाम इसे खान ख्याँ तीक है यह इतनी लीजे जितना आपको साथ आट महीने चले या बार बार लेके पाउडर बना लिया करिए और एक आता है गौन सियाः इसे काला गौन कहते यह अलग से पाउडर बना लीजे सो दूसु ग्राम खरीद के अलग से पाउडर बना के रखिये और जब आप ये अल्सी खाया करें इसमें या तो आदा गिराम समझ लीजिए कितना होता है या दो चुटकी गौन सिया इसमें मिला कर अल्सी पॉडर में रोजाना खा लिया करिए एक बार या दो बार देखिए बहुत सयम रखना हर महीने दस बीस परसेंट फायदा होगा आपको बह क्यार तो अगर इतना सयम रखने को तयार हैं तो ये नुस्खा शुरू करें आपका ठीक होना बहुत जरूरी है आप पर जिम्मेदारी होगी आप बहुत चोटे उमर के हैं और आपको सही इलाज मिलना बहुत जरूरी है ये नुस्खा लें और आपको फायदा होना vagy हुन एक और दर्शक है, पिंटु जी ने हमें कॉल किया है, उनसे हम बातचीत करते हैं, उन्होंने हमें यूपी से कॉल किया है, पिंटु जी बताइए मेरी माता जी जो उनका लगवाद पच-पन साल के तरीपा है, उनको जो है, दो साल, ती साल पहले पारलासिस हुआ था, जो की अब तो ठीक है, दाव अचल रहती है, लेकिन उनका जो स्वाब जो खाने का टेस्ट है, वो नहीं आ रहा है, जो कुछी भी खाती है, तो उनको ज टेस्ट नहीं मिलता, जे, तो यही राक्रास से बात करना चाहिए, मैं सबज गया, और ऐसी ख्यार लखा करिए अपनी माता जी का, जिनके पास इतने अच्छे बच्चे हो, उनका ठीक होना तो मुम्किन होता ही है, और लुकिए, अलो वीरा तो आप जानते हैं, अलो वीरा अलो वीरा का सिर्का मिला दिया करिए, सिर्का आप समझते हैं ना, अलो वीरा का वेलेगर, या साइडर कहते हैं, सिर्का, ये जायके में खटा होता है, और उन्हें पलाया करिए, आप देखेंगे कि आपकी मम्मी का सौाद भी लोट आएगा, और ये जो फालिज होता है, ये बार-बार होता है ये उतको इस फालिज के दुबारा होने से भी रोक सकता है जहां वाके में तो ये भी आपको बता दे कि अगर आप जुड़ना चाहते हैं हकीम साहब के साथ तो कई माध्यम हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं उसके अलावा फेस्बुक का जो पेज है हकीम सा सकते हैं इसके अलावा ये भी आपको बता दे कि अगर आपका कोई भी सवाल होता है कोई भी प्रशन होता है किसी तरह की परिशानी आपके साथ हो रही है तो help line numbers जो है वो भी लगातार आप अपने television screens पर देख सकते हैं एक और दरशक है शबनम जी ने हमें कॉल किया है उन मेरे ना सारे बदन में हट्टियों में नफ़ों में दरख रहता है और आजे बदन में समर से लेके और जानों तक महीन महीन दाने हो जाते हैं वो जाते नहीं हैं और हलक में भी दाने रहते हैं और एक जम से जिजगा जिजगा पर बैठ जाती है जिजगा इसकी करम हो जात परिशान से आप परिशान का सानी इखार मुग जिए यह का रावर रहों हैं तो की से अट-बाइस साल से आप परीशान आप तीन-चार महीने में जा सकती है आपके पास कॉंपी पैन तयार है क्या अगर आपके पास कॉंपी पैन तयार है तो लिख लीजे वैसे तो नुस्वा असान है लेकिन लिखना बहतर है देखिये आप पांच सो ग्राम अल्सी लीजे और इसको भून कर पॉडर बना लें और सौ ग्राम गॉन सिया खरी दें लेकिन असली होना चाहिए असली होना चाहिए ये बहुत कड़वा होता है और नकली भी बहुत मिलता है ब्राउन कलर का होता है लेकिन गॉन सिया कहते है यानि काला गॉन तो ये असली मिल गया अगर आपको समझ लीजे कि ये अगर 100 ग्राम भी मिल गया तो आपको जब खतम नहीं होगा जब तक जब तक आपको फाइदा न पहुचा दे लेकिन असली लेना जरूरी है इस अलसी में मिला दीजे पाउडर बनीवी अलसी में इसको भी पाउडर बना के मिला दीजे ये रॉव मेटिरियल लेना पिसा पिसा है नहीं अब ये एक एक कैपसूल सुबा दुपेर शाम आपको खाना है खाने के पश्चात पानी से बग़र चर्बी के दूस से या आप रईस हैं तो जूसे भी ले सकते हैं कभी-कभी ये छेसो ग्राम पाउडर खतम होने से पहले आपका रोग मुक्त होना हो जाना चाहिए लेकिन एक बात करना आपके घर में ये वेस्टर्न टॉयलेट ना हो तो उसका इंतिजाम करना बस ये मेरी शर्त है आपको मैं दूआ भी करूँआ कि आपको जल्दी फायदा हो शाहाना जी भी जुड़ गई है हमारे साथ लखनाव से हमें कॉल किया है शाहाना जी सवाल कर सकती हैं हलो शाहाना जी सवाल करें वाल इसलाब अच्छाव मेरे पेट में बहुत सालों से दिक्कत है और मेरे पेट में मतरब पहले डॉक्टर ने अलसर बचाया था उसका काफी टाइम इलाज चला फिर उसकी बाद बहुत जादा प्रॉब्लम हो गई थी तो आते सूप गें थी उसका बहुत इलाज चला तेरे काफी ठीक हो गई मैं लेकिन अभी भी मेरे दोटीन मैंने से अचानक से पेट में दर्द उठ जाता है और पूरी राद दर्द होता है जी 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 एज भी बता दीजे अपनी जी बहुत कम उमर में आप कोई तकलीफ हो गई खाने पीने में कोई चीजे खाया करें जो हजम हो जाएं आसानी से आपको पता हुआ कोई ने कोई चीज आपको बहुत जादा मुश्किल से हजम होती है तो वो चीज मुस्तलत कर दें और अभी तो एक चीज आती बेल का मुरबह जो पत्तर बेल या बेल का बेल पत्तर कहते हैं वो तो अभी दो भीने बाद आएगी बेल का मुरब्बा आता है मुरब्बा बेल या बेल का मुरब्बा या कौवेट का मुरब्बा कहते है इसको एक कतला हो जाना खाली पेट यानि निहार मूँ सुबही सुबह खा लिया करिए तीन-चार इंच का एक पीस और रोज खाया करिए ज़रूत पर तो रात को भी खा सकते हैं और जब बेल शुरू हो जाए पकी हुई आनी तो आधी बेल रोजाना खाया करें दो वक्त में और पानी खूब पिया करें अंजीर अगर आपको ताजी मिल सकती है अंजीर तो रोजाना दो अंजीर खाया करें अगर ताजी नहीं मिले तो जो ट्राइफरूट में अंजीर आती है उसको दूद में उबाल कर खाया करें ये सब घरेली नस्के हैं और कोई भी तेज मसालों की चीज ना खाया करें और गौन मौरिंगा सफेद अगर मिल जाए तो आधा गिराओं तूद्व मिला के रोज पिया करें आपको फायदा मुम्किन है जे राम प्रसाज जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है उन्होंने कॉल किया है अलीगर से राम प्रसाज जी बताईए किस तरह की परिशानी है आपके साथ चलिए राम प्रसाज जी से हम बातचीत करने की कोशश करेंगे और कालिकरम की शुरूआत में जैसा कि हमने आपको जानकारी दी कि किस तरह से आप पूरी तरह से फिट रह सकते हैं इसके बारे में विस्तार से लगातार हकीम साहब से हम बातचीत करें हकीम साहब नींद की अगर बात की जाए जिस तरह का लाइफ स्टाइल हमारा हो चुका है तो नींद हम पूरी नहीं ले पाते हैं कम से कम कितने घंटे सोना जरूरी होता है ताकि हम पूरी तरह से फिट रहें जादा उमर वाले आदमी को छे घंटे कम सकम नींद आनी चाहिए और जवान को साथ या आट घंटे का समय नींद का चाहिए गफलत की नींद चाहिए यह नींद के पूरे दुनिया के खैलाद अगर हम लेके सोते हैं तो ऐसे ही स्वपन आते हैं और ऐसा लगता है कि हम सोई तो नींद भी गफलत वाली जानी चाहिए और ये सहत की निशानियों मैंसे एक है आप यकीन करेंगे कि मैं कभी लेट नहीं सोता ना लेट उटता जो आदमी जल्दी सोएगा वो ही जल्दी उट सकता है और मैं एक ऐसी जगा चला गया जहां मुझे बीस बाइस साल गुजारने पड़े और जिसे लोग रोशनी का शहर हाथसों का शहर और जोने कितने नाम हैं उसके उसे महारास कहते हैं बंबी लेकिन मैंने वहां भी आदत नहीं बदली वहां लोग फजर के वक्त सोते हैं जे औ और मैंने अपना मामूल नहीं बदला हम अपने आप में मजबूत हों और बहुत खाहिशें कभी नहीं बढ़ाई हैं जे खाहिशें बढ़ाना भी नींद नाने की वज़ा हो सकती है अच्छी नींद लेना बेहद जरूरी होता है